हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का bihari media न्यूज चैनल पर एक बार फिर से। आज की इस वीडियो में हम बिहार के Today Breaking News 15 बड़ी खबरों के बारे में जानेंगे। तो हमेशा की तरह आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें और आप बिहार के किस जिले में रहते हैं साथ ही हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। बड़ी खबर, लोकल पैसेंजर के लिए अच्छी खबर, 11 जोड़ी डेमो पैसेंजर ट्रेन चलाने का फैसला। कोरोना काल के बाद ट्रेन में सफर करने वाले लोकल पैसेंजर के लिए एक अच्छी खबर है। यात्री सुविधा के लिए पूर्व मध्य रेलवे में अलग अलग रेलखंड पर 11 जोड़ी डेमो पैसेंजर ट्रेन चलाने का फैसला किया है। इन डेमो पैसेंजर स्पेशल ट्रेन का परिचालन अगली सूचना तक हर दिन में किया जाएगा।
जाएगा।
5 मार्च से अगली सूचना तक पूर्व मध्य रेल के विभिन्न रेलखंड पर चलने वाली 11 जोड़ी ट्रेन इस प्रकार है। सबसे पहला दरभंगा रक्सौल दरभंगा, जो दरभंगा से दस बजकर पैंतालीस मिनट में खुलेगी और दरभंगा नौ बजे पहुंचेगी। दूसरा है रक्सौल नरकटियागंज रक्सौल, वहीं तीसरा है आपका रक्सौल सीतामढ़ी रक्सौल, चौथा है दरभंगा हरनगर दरभंगा, पांचवा है समस्तीपुर सहरसा समस्तीपुर पैसेंजर ट्रेन, वही छठा है सहरसा पूर्णिया सहरसा, सातवां है सहरसा पूर्णिया सहरसा, आठवां है सहरसा बड़हारा कोठी सहरसा, नवा में आता है बड़हारा कोठी बनमंटी बड़हारा और दसवां में आता है सहरसा पूर्णिया सहरसा और आखिरी और ग्यारह नंबर पे आता है Sonpur Panchdevari Sonpur passenger train. Matric व इंटर के परीक्षार्थी रहे सावधान, पास कराने के नाम पर आपको ठगी का शिकार बनाने को सक्रिय है जालसाज। जी हाँ, अगर आपके बच्चों ने मैट्रिक या इंटर की परीक्षा दी है या आपने मैट्रिक और इंटर की परीक्षा दी है तो आपको ऐसे फ्रॉड से सावधान रहना होगा। जी हाँ, फ्रॉड आपको कॉल करते हैं और बताते हैं कि आपके बच्चे की कॉपी मेरे पास है, मैं बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के कार्यालय में कार्यरत हूँ, आपके बच्चे को गणित में महज सत्ताईस अंक मिले हैं, यदि आप अपने बच्चे का अंक बढ़वाना चाहते हैं तो मेरे खाते में दो से तीन हजार रुपये भेज दे, आपके बच्चे को फर्स्ट क्लास का मार्क्स हासिल होगा, टेबुलेशन के काम का जिम्मा मेरे पास है। ये फ्रॉड कॉलर इतने शातिर होते हैं कि भोले भाले विद्यार्थियों और उनके अभिभावकों को बातों जालों में फंसाकर अपने फर्जी खातों में दो से तीन हजार रुपये डलवा कर ठगी का शिकार बना लेते हैं और ठगे जाने के बाद भी उन्हें इस बात का अब तक एहसास नहीं होता है कि उनके साथ फ्रॉड हुआ है, जब तक परीक्षा का परिणाम नहीं आता।
के आ जाता है।
जानकारी के लिए बता दें कि इस तरह के कई कॉल भागलपुर जिले के कहलगांव और आसपास के क्षेत्र में कई अभिभावकों को आ चुका है। बड़ी खबर, बिहार के सभी जिलों में कामकाजी महिलाओं के लिए खोले जाएंगे सरकारी हॉस्टल, जाने किन शर्तों पर मिलेगी अनुमति। जी हाँ, बिहार में सरकारी और प्राइवेट संस्थाओं में काम करने वाली महिलाओं को अब आवास की समस्या से नहीं जूझना होगा। सरकार सूबे के सभी जिलों में अब सरकारी महिला छात्रावास बनाने जा रही है। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय की ओर से बिहार के सभी जिलों में कामकाजी महिलाओं के लिए हॉस्टल खोले जाएंगे। राजधानी पटना सहित सभी जिलों में अब महिला छात्रावास खोले जाएंगे, जिसमें सिर्फ कामकाजी महिलाओं को ही रहने की अनुमति दी जाएगी।
केंद्र सरकार ने महिला विकास निगम को इसका नोडल एजेंसी बनाया है, जिसके बाद निगम ने नए सिरे से महिला छात्रावास खोलने का प्रस्ताव सभी जिलों से मांगा है। आपको बता दें कि पहले चरण में सूबे के पांच जिलों में ये हॉस्टल खोले जाएंगे, जिनमें गया, पटना, भागलपुर, दरभंगा और मुजफ्फरपुर शामिल है। खबर, बिहार में सरकारी योजनाओं का लाभ नहीं देने पर निजी अस्पतालों की मान्यता होगी रद्द। विधान परिषद में एक सवाल के जवाब में स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कहा कि आयुष्मान भारत के तहत मरीजों को अनुबंधित लाभ नहीं देने वाले प्राइवेट अस्पतालों की मान्यता रद्द होगी। उन्होंने कहा कि राज्य में आठ लाख तिरानवे हजार नए कार्ड निःशुल्क जारी हो चुके हैं। आयुष्मान भारत काउंसलिंग डेस्क की स्थापना प्रत्येक चिकित्सा महाविद्यालय में की गई है। करीब नौ हजार निकटतम वसुधा केंद्र और आठ सौ अड़तीस सूचीबद्ध अस्पताल में कभी भी आयुष्मान कार्ड बनवाया जा सकता है। एक मार्च 2021 से यह निःशुल्क कर दिया गया है। बड़ी खबर, बिहार में एक लाख ग्यारह हजार बच्चों के दाखिले को लेकर 8 मार्च से चलेगा विशेष अभियान। जी हां, शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने विधानसभा में कांग्रेस के विधायक मोहम्मद आफाक आलम के अल्प सूचित प्रश्न के उत्तर में कहा कि वर्ष 2014-15 में बिहार में तीन लाख अस्सी हजार एक सौ छब्बीस बच्चे स्कूली शिक्षा से बाहर थे। वहीं वर्ष 2018-19 में यह संख्या घटकर एक लाख तैंतालीस हजार दो सौ अठहत्तर और दो हजार बीस कर एक लाख ग्यारह हजार आठ सौ इकसठ रह गई है। सरकार का लक्ष्य है कि कोई भी बच्चा स्कूल से बाहर नहीं रहे। इस लक्ष्य को पूरा करने को लेकर 8 मार्च से पूरे राज्य में विशेष अभियान चलाकर बच्चों का स्कूल में दाखिला कराया जाएगा और इसे प्रवेश उत्सव के रूप में मनाया जाएगा। उन्होंने सभी विधायकों से आग्रह किया है कि वे अपने इलाके में हमेशा निगरानी रखें और जो बच्चे शिक्षा से दूर है उनका दाखिला स्कूल में कराए ताकि उनके क्षेत्र का कोई भी बच्चा शिक्षा से वंचित नहीं रहे। बिहार में ड्राइविंग लाइसेंस बनने की प्रक्रिया में हो रहा बड़ा बदलाव, अब ऐसे मिलेगा लाइसेंस। जी हां, बिहार में ड्राइविंग लाइसेंस जारी करने में सरकार बड़ा उलटफेर करने जा रही है। आने वाले दिनों में एमवीआई के सामने होने वाले टेस्ट नहीं होंगे। राज्य में खुलने वाले ड्राइविंग ट्रेनिंग स्कूल से ही प्रमाण पत्र लेना काफी होगा। उसी के आधार पर चालकों को ड्राइविंग लाइसेंस मिल जाएगा। परिवहन विभाग इस प्रस्ताव पर फिलहाल काम कर रहा है। उम्मीद है कि जल्द ही विभाग की ओर से इस बाबत आदेश जारी किया जाएगा। बिहार में अभी ड्राइविंग लाइसेंस के लिए ऑनलाइन आवेदन के बाद ही लर्निंग लाइसेंस दिया जाता है। अंतिम तौर पर लाइसेंस देने के पहले आवेदकों को गाड़ी चलाने के लिए टेस्ट देना होता है। दोपहिया वाहन के लिए लाइसेंस लेने पर आमतौर पर अंग्रेजी अक्षर आर तो कार का लाइसेंस लेने वालों के पीछे चलाकर आने जाने को कहा जाता है। इस जांच की जिम्मेवारी अमूमन मोटरयान निरीक्षक के पास रहती है, लेकिन एमवीआई की परीक्षा में 99% फीसदी पास तो सड़क पर 80 फीसदी फेल हो रहे चालकों के मद्देनजर विभाग अब इस व्यवस्था में परिवर्तन करने जा रहे हैं।
सबसे पहली खबर, बिहार में ऑटो के बाद बस मालिकों ने बढ़ाया किराया, 15 मार्च से जेब पर बढ़ेगा बोझ। जी हां, बिहार में बसों का किराया 25 फीसदी तक बढ़ने वाला है, वह भी बिना सरकार की सहमति के। यह असर है पेट्रोल और डीजल की बढ़ती कीमत का। ऑटो और ई रिक्शा वालों की किराया बढ़ाने के बाद अब बस वाले भी आम आदमी की जेब हल्की करने की तैयारी में जुट गए हैं। बढ़ा किराया 14 मार्च की आधी रात यानी 15 मार्च से वसूली करने की तैयारी है। आमतौर पर बसों का किराया सरकार ही निर्धारित करती है, लेकिन इस बार मालिकों ने मन मर्जी से किराया बढ़ाने का एक तरफा ऐलान कर दिया है। बड़ी खबर, बिहार में सरकार की नई योजना, अधूरे आवास को पूरा करने के लिए सरकार दे रही है पचास हजार। जी हां, राज्य के अधूरे पड़े इंदिरा आवासों का निर्माण पूरा करने के लिए राज्य सरकार लाभार्थियों को पचास पचास हजार रुपये दे रही है। यह जानकारी सोमवार को विधान परिषद में रामचरण शाह और रामचंद्र पूर्वे ने तारांकित प्रश्न का जवाब देते हुए ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार को दी है। ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार ने कहा कि अधूरे पड़े पुराने इंदिरा आवास योजना के तहत बने मकानों को दुरुस्त या पूरा करने के लिए बिहार सरकार ने नई योजना बनाई है। 2010 के पहले के ऐसे आवासों की मरम्मती के लिए सरकार पचास हजार रुपये दिए जाते थे, ये राशि अब फिर दी जाएगी। बड़ी खबर, हादसों में कमी लाने के लिए बिहार सरकार की नई पहल, अब ड्राइवरों को दिखाई जाएगी शॉर्ट फिल्म। देश में कुल सड़क दुर्घटनाओं में 10 फीसदी मौत कॉमर्शियल वाहनों से होती है, लिहाजा केंद्र के निर्देश पर उद्योग विभाग राज्य भर के औद्योगिक और व्यावसायिक क्षेत्रों से जुड़े वाहन के ड्राइवरों को शॉर्ट फिल्म दिखाएगा। इस फिल्म में इस तरह की सड़क दुर्घटनाओं को रोकने संबंधी उपाय बताए गए हैं, साथ ही उन्हें वह कानून भी बताया गया है जिसके जरिए उन पर प्रभावी कार्रवाई भी प्रस्तावित हो सकती है। जानकारी के मुताबिक यह शॉर्ट फिल्म ट्रक ड्राइवरों के बीच बांटी भी जाएगी। राज्य के उद्योग निदेशक पंकज कुमार सिंह ने प्रदेश के सभी जिलों के महाप्रबंधकों को साफ कर दिया है कि औद्योगिक और वाणिज्यिक उत्पाद ढोने वाले वाहनों के ड्राइवर को शॉर्ट फिल्म अनिवार्य तौर पर उपलब्ध कराई जाए। बड़ी खबर, बिहार में हाई स्कूल व इंटर के छात्र इंजीनियरिंग कॉलेज में कर सकेंगे प्रैक्टिकल, मंत्री ने की है घोषणा। जी हां, बिहार के जिन हाई स्कूल व इंटर कॉलेजों में संसाधनों का अभाव है, वहां के बच्चे प्रैक्टिकल नहीं कर पाते हैं। उन बच्चों को अब समीप के पॉलिटेक्निक कॉलेज व इंजीनियरिंग कॉलेज में प्रैक्टिकल करने का मौका मिलेगा। ये बातें राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के अवसर पर राजधानी के तारामंडल सभागार में आयोजित समारोह में राज्य के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्री सुमित कुमार सिंह ने कही है। इस मौके पर उन्होंने प्रत्येक जिले के तीन टॉपर को पुरस्कृत किया है। मंत्री ने कहा कि प्रैक्टिकल के संबंध में वे शिक्षा विभाग के मंत्री व संबंधित अधिकारियों से बात भी करेंगे। राज्य में विज्ञान की पढ़ाई में संसाधनों की कमी नहीं होने दी जाएगी।
अगली बड़ी खबर, हवा जहाज़ से यात्रा करने वाले यात्रियों के लिए एक खुशखबरी है। दरभंगा अहमदाबाद के लिए 10 से शुरू होगी विमान सेवा। जी हां, अहमदाबाद के लिए उड़ान सेवा एक बार फिर से शुरू होगी। इसकी प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। 10 मार्च से शुरू होने वाले स्पाइस जेट की ओर से बुकिंग शुरू हो चुकी है। इसके अलावा 10 मार्च से ही कंपनी मुंबई के लिए एक और विमान की उड़ान भरेगा। इससे दोनों जगह आने जाने वाले यात्रियों को सुविधा मिल पाएगी। इन रूटों के लिए यात्री स्पाइस जेट की साइट पर जाकर 10 मार्च से बुकिंग कर सकते हैं। बड़ी खबर, बिहार में ज़मीन हड़पने वाले हो जाए सावधान, कड़ी कार्रवाई करेगी नीतीश सरकार। जी हां, बिहार के उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन ने कड़ी चेतावनी दी है। शाहनवाज ने कहा है कि बियाडा के नाम पर ज़मीन लेकर रखने वालों पर बिहार सरकार करेगी। उद्योग मंत्री ने साफ़ शब्दों में कहा है कि बियाडा की ज़मीन हड़पने वालों के खिलाफ अब सख्त एक्शन होगा, उनके लिए हमदर्दी नहीं दिखाया जाएगा। बिहार के उद्योग मंत्री बनने के बाद पहली बार भागलपुर पहुँचे सैयद शाहनवाज हुसैन ने खलीफा बाग चौक स्थित आनंद राम ढड़निया स्कूल में यह बयान दिया है। उन्होंने कहा कि बिहार में बियाडा के नाम पर ज़मीन लेकर रखने वालों के खिलाफ अब एक्शन होगा, उनके लिए हमदर्दी नहीं दिखाई जाएगी। की बड़ी खबर, भिखारी मुक्त होगी सिल्क सिटी की सड़कें, नीतीश सरकार देगी छत, भोजन सहित अन्य सुविधाएँ। जी हाँ, सिल्क सिटी की सड़कों अब भिखारी नहीं दिखेंगे, सड़कें भिखारी मुक्त नजर आएगी, उन्हें छत मिलेगी, एक ही छत के नीचे खाने से लेकर इलाज तक यानी सारी सुविधाएँ मिलेगी। मनोरंजन का साधन भी उपलब्ध होगा, पढ़ने की चाह रखने वालों के लिए पुस्तकालय होगा। कौशल विकास के तहत रोजगार के लिए उन्हें प्रशिक्षित भी किया जाए। पर शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी का बड़ा ऐलान, बिहार में कर्मचारी चयन आयोग से होगी 1200 पुस्तकालय अध्यक्ष की नियुक्ति। जी हां, शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा कि राज्य के उच्च माध्यमिक स्कूलों और अंगीभूत कॉलेजों में पुस्तकालय अध्यक्ष की नियुक्ति जल्द होगी। यह बहाली कर्मचारी चयन आयोग से होगी। सरकार इसकी प्रक्रिया शुरू कर रही है। मंत्री शुक्रवार को विधान परिषद में शिक्षा विभाग पर प्रेमचंद्र मिश्रा के सवाल पर जवाब दे रहे थे। राज्य के आठ सौ तिरानवे उच्च विद्यालय और लगभग 300 कॉलेजों में यह व्यवस्था होगी, यानी करीब सौ पदों पर भर्ती होगी। सरकार पुस्तकालय अध्यक्ष पात्रता परीक्षा के लिए नियमावली तैयार कर रही है। बड़ी खबर, मार्च तक बिहार के सभी गांवों में होगी इंटरनेट सेवा, बीएसएनएल को मिला है जिम्मा। डिजिटल की दुनिया में बिहार के गांव जुड़ रहे हैं, इसके लिए जिले के 1060 गांवों में मार्च माह के अंत तक इंटरनेट सेवा उपलब्ध करा दिए जाने का लक्ष्य रखा गया है, ताकि गांव के युवक युवतियां, किसानों, बेरोजगारों को किसी कार्य के लिए प्रखंड कार्यालय से लेकर जिला मुख्यालय तक चक्कर नहीं लगाना पड़ेगा। फिलहाल बिहार शरीफ के 512 गांवों में इंटरनेट की सुविधा उपलब्ध करा दी गई है और शेष गांवों में कार्य किया जा रहा है। डिजिटल और इलेक्ट्रॉनिक की हर सुविधा गांव के लोगों को भी मिल जाए, शहर के लोगों तक तो यह सुविधा मिल रही है। इसके लिए भारत संचार निगम लिमिटेड यानी बीएसएनएल।
की सेवा ली जा रही है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि भारत के किस शहर में जंतर मंतर स्थित है। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।